नमस्ते, मैं हूँ संजय दीक्षित और आप देख रहे हैं The Jaipur Dialogues. CAA लागू और Propaganda शुरू। जी हाँ, आज CAA के रूल्स नोटिफाई करके सरकार ने पूरा काम कर दिया और CAA जो एक्ट था उसके सेक्शन 6 में जो अमेंडमेंट्स हुए थे उनको लागू करने के लिए जिन नियमों की आवश्यकता थी वो आज लागू कर दिए गए। उनके लागू करने के साथ ही चारों तरफ चिल्लपों भी आरंभ हो गई। अब देखिए, चिल्लपों का जो मुख्य कारण है वो क्या है। ममता दीदी क्या कहती हैं कि इसको लागू करने में चार साल क्यों लगा दिया, इसको चुनाव के ठीक पहले क्यों लागू किया। वेरी गुड, अच्छा पॉइंट है। या तो आप लागू नहीं करते, किया भी तो चुनाव के पहले क्यों किया, ये उनका मुख्य ऑब्जेक्शन है। और कह रहे मैं एनआरसी को लागू नहीं होने दूंगी। अरे भाई, एनआरसी तो है ही नहीं इसमें, ये तो CAA है। और ये CAA किन के ऊपर लागू होता है? वो लागू होता है उनके ऊपर जो 2014 से पहले यहाँ पर आए हैं, तो उनको एक्सपेडाइटेड सिटीजनशिप मिल जाएगी। ये अलग बात है कि ये 2014 का जो समय है ये आगे धीरे धीरे बार बार अमेंड होता रहेगा, 2014 से 21 भी हो सकता है, कोई बात नहीं है, ऐसी कोई ख़ास बात नहीं है। फिर दूसरा जो पॉइंट बड़ा भारी आ रहा है वो ओवैसी साहब का आ रहा है। ओवैसी साहब कह रहे हैं कि अरे भाई ये बहुत विभाजनकारी है और इसमें देखिए मुसलमानों को किसी भी प्रकार की जो है वो सुविधा नहीं दी गई है। अरे मुसलमानों को भी आपको अलाउ करना चाहिए था। यानी एक तो पहले मुसलमानों को दूसरा देश दे दिया और अब कह रहे हो कि उनको यहाँ आने दीजिए, जिससे कि यह देश भी वो पूरी तरह से इस्लामिक कर दें। यही जो पुराना जो देवबंदियों और बरेलवियों में दोनों में यही इत्तेफाक था पुराने ज़माने में भी। एक कहते थे कि अंदर रह के करो, दूसरे कहते थे नहीं बाहर से करेंगे। तो अब ये जो है ये ओवैसी साहब जो बता रहे हैं तजवीज़, वो बाहर से करने की है। चलिए, ये तो इनकी तजवीज़ हो गई। फिर एक और खड़े हो गए कांग्रेस वाले, वो भी थोड़ा बहुत उनका जो वेरिएशन है वो ममता जी वाला ही है। क्या ममता जी वाला क्या कह रहे हैं? ये चुनाव के पहले लागू करने से इनकी नीयत साफ नहीं है। आखिरकार CAA लागू करने में इनको चार साल क्यों लग गए? अरे यार, उस टाइम तो तुमने बावेला मचा दिया था, उस टाइम तो तुमने पूरे धरनाजीवी खड़े कर दिए थे, उस टाइम तो तुमने पूरे आंदोलन जीवी लगा दिए थे, शाहीन बाग बंद कर दिया था, पूरा दिल्ली जो है वो जाम कर दिया था, दंगे करा दिए थे, पता नहीं क्या क्या करा दिया था तुमने और आम आदमी पार्टी ने मिलके, जगह जगह तमाशे हुए थे। तो उस समय जो आप कर रहे थे तब तो आप कह रहे थे लागू मत करो, अब कह रहे हो देर क्यों कर दी लागू भाई? अरे भाई पहले एक चीज़ तो चूज़ कर लो यार, क्या करना चाहते हो। चलो फिर आगे चलते हैं।
आगे अल जजीरा, भाई अल जजीरा, अल जजीरा क्या कहता है? अल जजीरा कह रहा है कि the anti Muslim Citizenship Amendment Act has been implemented by the Modi government. Anti Muslim, वही वाला नैरेटिव आपको ध्यान है ना, वही वाला नैरेटिव जिसमें कहा गया था कि साहब ये मुसलमानों के विरुद्ध है और इसमें मुसलमानों की नागरिकता चली जाएगी। अब भाई पंचर वाला जो है इतना पढ़ता लिखता तो है नहीं, तो इसलिए उसको जैसा भी कह दिया जाता है, जो भी आलिम उलमा कह देते हैं, जो भी उसको तकलीद जिसको करनी होती है उसके हिसाब से वो नकल कर लेता है और वही चीज़ मान लेता है। चलिए, तो वो भी अपना जो Propaganda वही पुराना वाला जो है वो चालू किए हुए हैं। अभी बीबीसी आना बाकी है, बीबीसी भी इसी तरह का ही कुछ लिखेगा। और गार्जियन और ये जो है अभी तो क्या है कि अभी तो अमेरिका में तो अभी सुबह हुई है ना, जिस समय मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो ये जिस समय तक ये चालू होगा उस समय तक हो सकता है उनका आने लगे। अभी तक जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसको उस समय तक अभी नहीं आया कुछ। लेकिन आप देखिए, आप दृश्य देखिए, दृश्य है खुशी के, विशेषकर कहाँ, दो जगहों पे, तीन जगहों पे सबसे अधिक ढोल नगाड़े बज रहे हैं। आप देखिए दिल्ली की जो रिफ्यूजी बस्ती है उसमें, और उधर मतुआ क्षेत्रों में, मतुआ राजवंशी दोनों दलित कम्युनिटी है। लेकिन हमारे जितने भी लिबरल थे इनको इनसे कोई सहानुभूति नहीं थी। हमारे यहाँ, मैं बता रहा हूँ आपको, हमारे ब्यूरोक्रेट्स में बहुत सारे दलित कम्युनिटी के ब्यूरोक्रेट्स हैं, लेकिन वो केवल और केवल दूसरों के विरुद्ध, हिंदू धर्म के विरुद्ध, उसके विरुद्ध अपनी कास्ट को लीवरेज करके अच्छी अच्छी पोस्टिंग बनाने का प्रयास करते हैं और बाकी समय केवल गालियाँ देते रहते हैं हिंदू धर्म को। लेकिन जो उनके स्वयं के जो दलित सहोदर हैं उनके लिए कुछ नहीं करते। जो काम यहाँ जयपुर में हो रहा है, जिसकी हम आपके सामने बार बार आपके सामने जिसका चित्र प्रस्तुत करते रहते हैं, या जोधपुर में हो रहा है जिसका हम चित्र प्रस्तुत करते रहते हैं, दिल्ली में हो रहा है, ये काम जो है इसमें एक भी हमारा कोई ब्यूरोक्रेट भाई कैसा भी, दलित गैर दलित, कोई इसमें सम्मिलित नहीं है, कोई नहीं, उनको कोई इनसे लेना देना नहीं है। केवल इनको ये बताना है कि साहब कि हिंदू धर्म जो है वो बड़ा डिवाइसिव है और बड़ा विभाजनकारी है। इसमें जो है देखिए मनुस्मृति में ऐसा लिख दिया गया था और किसी और जगह कुछ ऐसा लिख दिया गया था। ये सब बातें इनको जो मार्क्सिस्ट ने इनको सिखाई है और जो इन्होंने पूरी तरह से जो इनके कॉलोनियल मास्टर्स थे यानी जो मानसिक गुलामी जिनकी इन्होंने की है अपने जीवन भर, उन मानसिक गुलामी वालों ने कराने वालों ने जो सिखाया है वही बोलते रहते हैं। लेकिन आज मैं अत्यंत हर्षित था देख के कि मतुआ, राजवंशी, मेघवार, ओड समाज, इस इस तरह के भील, ये सारे के सारे जो हैं, इनको आप देखिए। एक तो यहाँ पर हैं जिनको सारी सुविधा मिली हुई है, जिनको रिजर्वेशन मिला हुआ है, और उसके बाद भी वो जय भीम के ग्रुप बनाकर और तरह तरह के हिंसा, तरह तरह के और नाटक, बकवास, विद्वेष फैलाना, ये कार्य करते रहते हैं। और दूसरी तरफ वे हैं जो 75 साल से हर प्रकार की प्रताड़ना सहते हुए पाकिस्तान में, बांग्लादेश में अपने धर्म को न केवल जीवित रखे हुए हैं, लेकिन वो जो है किसी भी तरह से कन्वर्ट नहीं हो रहे। उनको इतना प्रेम है हिंदू धर्म से। जी हाँ, वही हिंदू धर्म जिसको यहाँ पर बैठे हुए जो हमारे दलित एक्टिविस्ट हैं, लिबरल्स हैं, पंचमक्कार हैं, वो सबके सब कहते हैं बड़ा ही भाई देखिए ये हिंदू धर्म जो है ये जो पूरा कास्ट है, ये तो बहुत विभाजनकारी है, तो इनसे पूछो, इनसे पूछो कि ये जो पाकिस्तान से आ रहे हैं वीज़ा लगवा लगवा के और यहीं रुक जा रहे हैं, ये वहाँ इतने महान इस्लाम में कन्वर्ट क्यों नहीं हुए? क्यों उन सूफियों के जो परसुएसिव स्किल्स हैं उनसे ये जो है प्रेरित नहीं हुए? क्योंकि ये पूरा का पूरा नैरेटिव जो है वो झूठा है, ये मक्कारी भरा है, ये विद्वेष से, बिटरनेस से प्रेरित है। अब हम तो देख देख के हर्षित हो रहे हैं, जिस प्रकार से मतुआ लोग ढोल बजा रहे हैं और यहाँ दिल्ली में, जयपुर में, जोधपुर में जो हमारे ये सब दलित सहोदर बंधु हैं वो आपस में हर्ष से दिवाली मना रहे हैं, होली मना रहे हैं, रंग खेल रहे हैं। अब क्या होगा भाई? चुनाव में भी फ़ायदा तो होगा, और क्यों नहीं होना चाहिए? चुनाव होता किस लिए है? यह वायदा जो है ये भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र में 2019 में किया गया था। उस वायदे को उन्होंने 2024 में चुनाव में जाने से पहले पूरा कर दिया। तो ये कौन सा फिर आपत्ति इस, इस पर ये कौन सी आपत्ति हुई इसके ऊपर कि साहब इन्होंने चुनाव में जाने से पहले कर दिया? चुनाव में जाने से पहले ही तो करना था। यदि चुनाव में जाने से पहले नहीं करते तो आप यही कहते उल्टा उनको कह रहे भाई देखिए इन्होंने वायदा किया था, इन्होंने पूरा नहीं किया, पूरा कर दिया, 370 पूरा कर दिया, राम मंदिर पूरा कर दिया, यूसीसी का भी कार्यक्रम आरंभ कर दिया, कम से कम एक प्रदेश में तो वो भी पूरा कर दिया। तो भाई पंचमक्कारो, और हमारे जो तथाकथित जो इकोसिस्टम वाले लोगों, तुम केवल आँसू बहाओ। और जिन लोगों के विशेषकर से जो तथाकथित दलितवादी बनते हैं ना, उनसे कहें कि भैया तुम अपनी खाली लिवरेज करो और तरह तरह के जो आप ले सकते हो लाभ वो लेते रहो। बाकी इन लोगों के साथ में किसी भी प्रकार का इन लोगों के लिए जो इस समय इतने प्रसन्न हैं, हर्षातिरेक से पागल हो रहे हैं, इनके लिए कुछ भी करना न तो तुम्हें कभी जीवन में आया, न कभी तुम्हारे मस्तिष्क में आया, न तुम कभी करोगे। तुम केवल और केवल अपनी जाति को लेकर दूसरों से विद्वेष फैलाते रहोगे, यही तुम्हारा कार्य रह गया है। लेकिन अब तुम्हारे भाग्य में केवल रोना रह गया है। रोना इसलिए रह गया है कि CAA तो हो गया, अब आगे जो भी बात कही है अगर आपने सुना है ठीक से और प्रधानमंत्री के पंच प्रण को भी सुना है ठीक से, तो ये मान लीजिए कि एनआरसी भी आके रहेगा। समय उसमें भी लग सकता है लेकिन आके रहेगा। जो लोग ये कह रहे हैं कि हम इसे लागू नहीं होने देंगे वो नितांत मूर्ख हैं, क्योंकि जो आर्किटेक्चर बनाया गया है, जिस प्रकार से नोटिफाई किया गया है, जो सिस्टम बनाया गया है, उस सिस्टम में जो भी अप्लाई कर रहा है उसको जो डिस्ट्रिक्ट का डेजिग्नेटेड ऑफिसर है उसके सामने केवल ओथ लेने के लिए जाने की आवश्यकता है और बाकी सीधा-सीधा पोर्टल पे अप्लाई होना है। वो पोर्टल पे अप्लाई होगा, ओथ लेके जो ओथ का कॉन्फर्मेशन होगा वो उस डेजिग्नेटेड ऑफिसर को भेजना पड़ेगा। यदि आप डेजिग्नेटेड ऑफिसर अगर मान लीजिए किसी को बनाता बनाया जाता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और सरकार कहती है प्रदेश की कि हम इसको नहीं लागू होने देंगे, जैसे दो जगह कहा जा रहा है, ममता दी ने तो अभी तक नहीं कहा, वो तो एनआरसी के लिए कह रही हैं, लेकिन पिनराई विजयन ने कह दिया है कि हम लागू नहीं होने देंगे। वैसे भी केरला में कोई है नहीं, केरला में एक भी व्यक्ति गया नहीं है, वहाँ किसी को बुलाया हो आपने विशेष कर से तो वो तो आपके दूसरे ही वाले होंगे ना, तो इसलिए उसके लिए आपकी आवश्यकता भी नहीं है। कोई पाकिस्तानी हिंदू जो है केरला गया नहीं है, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ सर्टिफिकेट। तो फिर आप नहीं करोगे तो क्या होगा, वहाँ पे डेजिग्नेटेड ऑफिसर कोई केंद्र सरकार का अफसर बना दिया जाएगा, उसके सामने जाके ओथ ही तो लेनी है, और जो इंक्वायरी करनी होगी वो आईबी से करा ली जाएगी। इसमें कोई कुछ नहीं कर पाएगा, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट कितना भी विरोध करे, कुछ भी करे, कुछ भी नहीं कर पाएगी। और जो भी अगर करे भी तो केंद्रीय कानून के विरुद्ध जाने के लिए उसको डायरेक्टिव इशू किए जा सकते हैं 256 में, जिसका यदि वो उल्लंघन करेंगे तो 365 लागू होगा। और 365 लागू होने के बाद में क्या होता है, 356। इसलिए भैया करना तो सबको पड़ेगा, मज़े लो। और सारे जितने भी राष्ट्रभक्त लोग हैं और जितने भी देशभक्त लोग हैं उनको तो ये समय है होली दिवाली मनाने का, और पंचमक्कारों के लिए समय है आंसू बहाने का। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।